Isobaric process, पहले तो पता करते हैं कि आइसोबैरिक प्रोसेस को हम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, हमें पता कैसे चलेगा क्वेश्चन में जिस प्रोसेस की बात हो रही है वो आइसोबैरिक है या नहीं। तो देखो हमारे पास कुछ इस तरह के केसेस हो सकते हैं, ये बस कुछ एग्जांपल्स हैं। यहाँ पर देखो हमारे पास एक पिस्टन है, उसमें हमने बोल दिया है कि पिस्टन मूव कर ही नहीं सकता, वो फिक्स्ड है। तो अगर मैं इसको यहाँ पर गर्म करूँगा तो क्या होगा, क्या ये आइसोबैरिक प्रोसेस है? ध्यान से देखो यहाँ पर पिस्टन अगर मूव नहीं हो सकता यानी कि इसकी तो वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे इसमें volume is equal to constant, तो ये एक आइसोकोरिक प्रोसेस हो गया, ये आइसोबैरिक नहीं है। नेक्स्ट इस वाले केस में देखो यहाँ पर हमारा पिस्टन फ्रीली मूव कर सकता है, इसको मैं कुछ हीट दूंगा तो क्या ये गर्म हो जाएगी, इसका प्रेशर बढ़ेगा या वॉल्यूम बढ़ेगा, क्या चीज़ें हो सकती है, सोचने की कोशिश करते हैं। देखो यहाँ पर ये ऊपर एटमॉस्फेयर में खुली हुई है, हमारे पास यहाँ पर जो प्रेशर होगा वो होगा P A T M, atmospheric pressure, उसकी कुछ भी वैल्यू हो सकती है उस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे। ओके, क्या कोई बता सकता है इस पिस्टन के ऊपर क्या क्या फोर्सेस लग रहे हैं? इस पिस्टन के ऊपर इसका हम फ्री बॉडी डायग्राम अगर बनाएं इस तरीके से, तो उसके ऊपर से एटमॉस्फेयर कुछ फोर्स लगा रहा होगा, वो होगा पी ए टी एम। ये तो प्रेशर है, pressure multiplied by area, P A T M into area. नीचे हमारी गैस का कुछ प्रेशर है, यहाँ पर से हमारी गैस कुछ फोर्स लगा रही होगी, pressure of gas multiplied by area. अब क्या इस पिस्टन के ऊपर कोई और फोर्स लग रहा है? यहाँ पर और एक फोर्स लग रहा है इस तरीके से एम जी। अब ये सभी फोर्सेस मिला करके ज़ीरो हो जाने चाहिए, तभी हमारा पिस्टन इक्विलिब्रियम में रहेगा, नहीं तो फटाक से उसका एक्सेलरेशन कुछ चालू हो जाएगा। तो वो सब चीज़ें हमें कंसिडर नहीं करनी होती हैं। यहाँ पर हम लिख सकते हैं M G plus P A T M into A is equal to P gas into A. या फिर आप दोनों तरफ ए से डिवाइड कर दोगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाती है pressure of the gas is equal to P A T M plus M G divided by A. अब देखो इस गैस को अगर मैं गर्म करूँगा या कुछ भी करूँ, उसका प्रेशर, टेम्परेचर, वॉल्यूम, तीन ही पैरामीटर्स होते हैं, उनमें से प्रेशर की वैल्यू हमेशा यही आने वाली है इक्विलिब्रियम कंडीशन में। और यहाँ पर देखो ये एक फिक्स्ड क्वांटिटी आने वाली है किसी भी टाइप ऑफ सेटअप के लिए। देखो उसका मास फिक्स्ड होगा, जी फिक्स्ड होगा, उसका एरिया फिक्स्ड होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी चेंज नहीं होता है, तो इससे पता चल जाता है कि pressure of the gas constant रहने वाला है। तो ये हमारे पास एक आइसोबैरिक प्रोसेस आता है, हम लिख सकते हैं pressure of gas is equal to constant. तो ये एक आइसोबैरिक प्रोसेस है। इस वाले केस में क्या होगा, यहाँ पर देखो हमारे पास एक इस तरीके से पिस्टन है जो इधर उधर मूव कर सकता है, क्योंकि ये ओपन है, यहाँ पर होगा हमारे पास पी ए टी एम।
और यहाँ पर एम जी नीचे की तरफ लग रहा होगा, इसके नॉर्मल रिएक्शंस ऊपर नीचे लग रहे होंगे जो भी होंगे, लेकिन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई फोर्सेस नहीं है। तो यहाँ पर हम एक्चुअली डायरेक्टली लिख सकते हैं P A T M is equal to pressure of the gas. दोनों तरफ प्रेशर बराबर होगा तभी दोनों तरफ से इस पिस्टन के ऊपर सेम फोर्स लगेगा, और फोर्सेस बराबर होना ज़रूरी है तभी ये इक्विलिब्रियम में रह सकता है। तो ये हमारे पास डायरेक्टली पता चल जाता है pressure of gas is a constant. तो ये भी एक आइसोबैरिक प्रोसेस है। तो हमने सीख लिया किस तरीके से आइसोबैरिक प्रोसेस को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब उसको आइडेंटिफाई करने के बाद कैलकुलेशंस किस तरीके की करी जाए, तो देखो सबसे पहले हम लिखेंगे फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, जो होता है Q is equal to W plus delta U। यहाँ पर मैं इसे हीट कर रहा हूँ तो मैंने इसको कुछ हीट दी है, उसके कारण या तो इसकी इंटरनल एनर्जी बढ़ जाएगी या फिर ये कुछ वर्क कर देगा। वर्क कर देगा मतलब ये पिस्टन को ऊपर धक्का देगा। यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर इसको नीचे दबाना चाहता है, लेकिन फिर भी गैस उसको ऊपर की तरफ धकेल देगी, वो सराउंडिंग के ऊपर कुछ वर्क कर देगी। Work done by the gas positive हो जाएगा अगर मैं उसे गर्म करूँगा तो। अब इसकी कैलकुलेशंस किस तरीके से कर सकते हैं, देखो सबसे पहले हम देखते हैं हमारे पास जो डेल्टा यू होती है, डेल्टा यू उसकी वैल्यू क्या होती है। काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में हमने देखा था कि चेंज इन इंटरनल एनर्जी का सीधे सीधे से जो फॉर्मूला आ जाता है वो होता है F by two N R delta T. और अभी हमने आइसोकोरिक प्रोसेस में देखा था कि वहाँ पर इस चीज़ को हम लिखते हैं सी वी, तो इसको आप सीधे सीधे लिख सकते हो N C V delta T. ये तो हर एक प्रोसेस के लिए फॉर्मूला यही आने वाला है। अब बात करेंगे वर्क की। वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? वो होता है हमेशा इंटीग्रल पी डी वी। अच्छा, क्योंकि हमारा प्रेशर कांस्टेंट है तो प्रेशर इंटीग्रल के बाहर आ जाएगा, वो जाएगा पी इंटीग्रल डी वी, जो बन जाता है pressure into change in volume, P delta V बन जाता है। तो, तो बहुत ही आसान चीज़ आ गई। अच्छा, और एक चीज़ देखो, हमारे पास क्या होता है, P V is equal to N R T. अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो हम लिख सकते हैं पी डेल्टा वी, है ना, P delta V is equal to N R delta T. ये भी बहुत सिंपली हम लिख सकते हैं। तो हमारे पास वर्क के देखो क्या फॉर्मूला आ गया, work is equal to P delta V या फिर एन आर डेल्टा टी। तो हमसे दो तरीके से वर्क डन पूछा जा सकता है। हमें या तो प्रेशर दिया होगा, बोला जाएगा कि वॉल्यूम पाँच लीटर से एक्सपैंड हो गई है तो बताओ वर्क डन कितना हुआ, उस केस में हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। या फिर हमें बोला जाएगा कि आइसोबैरिक प्रोसेस में उसका टेम्परेचर में इतना चेंज आया है, बताओ वर्क डन कितना हुआ होगा। तो हमारे पास दो केसेस हैं, बोल दिया जाएगा कि मान लो 200 केल्विन से हमें लेकर 300 केल्विन तक प्रेशर की वैल्यू कुछ थी मान लो 1 ए टी एम।
अगर हमारे पास प्रेशर है, अगर हमारे पास टेम्परेचर है, नंबर ऑफ मोल्स गिवन है, तो हम क्या यहाँ पर इनिशियल वॉल्यूम पता कर सकते हैं? यस, हम फाइनल वॉल्यूम भी पता कर सकते हैं P V is equal to N R T का यूज़ करके। फिर उसके बाद हम P V two minus V one करके भी वर्क पता कर सकते हैं, लेकिन इतनी मेहनत करने से अच्छा है कि हम डायरेक्टली ये वाला फॉर्मूला यूज़ कर लेंगे एन आर डेल्टा टी, उससे भी हमारे पास वर्क आ जाएगा। अब हमारे पास तीसरी चीज़ बचती है, वो है हीट। तो क्यू, क्यू को क्या बोला जाए? हम्म, देखो जब भी हम हीट किसी भी प्रोसेस में देते हैं तो हम क्यू, हमारी कैलोमीट्री, कैलोरीमीट्री में क्या लिखते थे, एम एस डेल्टा टी। यहाँ पर हम मोल्स में कंसिडरेशन करते हैं तो हम क्या लिखेंगे, एन सी डेल्टा टी, है ना। सी हो जाती है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। और कौन सा प्रोसेस है ये? ये है आइसोबैरिक प्रोसेस, जहाँ पर प्रेशर कांस्टेंट होता है। तो हम इस सी के नीचे लगा देते हैं इस तरीके से पी। क्यू की वैल्यू हो जाती है एन सी पी डेल्टा टी। तो हमारे पास सारे फॉर्मूले आ गए, बस यही फॉर्मूले हैं जो हमें आइसोबैरिक प्रोसेस में याद करने हैं। अब इनकी कुछ वैल्यूज़ होती हैं, जैसे यहाँ पर एक सी वी और सी पी दो नई चीज़ आ गई जो आपको देखने को मिलेगी। तो सी वी की वैल्यू तो हमें पहले से ही पता है, वो होती है F by two times R. ये हमेशा ट्रू है। एफ क्या होता है? F is equal to degree of freedom. Monoatomic के लिए होता है थ्री, डायटोमिक के लिए होती है फाइव, नॉन लीनियर के लिए वो वाली वैल्यू हो जाती है सिक्स। इस तरीके से कुछ वैल्यूज़ हो सकती है। अब Q की वैल्यू को, W की वैल्यू को और डेल्टा U, इन तीनों वैल्यूज़ को अगर मैं इस इक्वेशन में फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में रख दूँ तो देखो मुझे क्या इक्वेशन मिलती है, एन सी पी डेल्टा टी। हमने Q को यहाँ रख दिया, is equal to work, work में मैं एन आर डेल्टा टी का यूज़ कर लूँगा, is equal to N R delta T, और डेल्टा यू में मैं यूज़ कर लूँगा ये वाला फॉर्मूला, तो इससे मिल जाएगा plus F by two N R delta T. यहाँ पर क्या क्या चीज़ें कट गई, देखो एन से एन से एन सारे एन कट गए, डेल्टा टी से डेल्टा टी सारे के सारे कट गए, और यहाँ पर हमें पता चलता है C P is equal to F by two plus one times R. या फिर आप लिख सकते हो एक और हमारे पास फॉर्मूला आ गया C P is equal to F plus two divided by two times R. बस यही हमारे कुछ फॉर्मूले हैं जिनसे हमारे सारे के सारे आइसोबैरिक प्रोसेसेस के सारे क्वेश्चन सीरीज सॉल्व होने वाले। हम बहुत सारे क्वेश्चंस देखने भी वाले हैं, लेकिन हम शुरुआत करेंगे एक बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन से। Let's begin.
The work done by an ideal gas as it expands by 5 liter at atmospheric pressure is. बहुत ही अच्छा सवाल है ये, आइसोबैरिक सवाल हो गया क्योंकि प्रेशर कांस्टेंट है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही है गैस का हमेशा। तो वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है सी। कैसे आया देखते हैं। तो यहाँ पर ट्रिक बहुत ही बहुत ही अच्छा सा सवाल है, कोई ट्रिक नहीं है, लेकिन यूनिट्स कन्वर्जन हमें करना पड़ेगा। देखो वर्क डन होता है W is equal to P delta V अगर प्रेशर कांस्टेंट है। प्रेशर की वैल्यू कितनी दी हुई है हमें, वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जिसको मैं वन ए टी एम लिख देता हूँ, और डेल्टा वी की वैल्यू कितनी है, उसको बोला है कि एक्सपैंड्स बाई फाइव लीटर। तो फाइव लीटर फाइनल वॉल्यूम नहीं है, five litre change in volume है, इतना एक्सपेंशन हो गया। तो one A T M into five litre which is equal to five A T M litre. Five हमारा आंसर आ गया। तो क्या ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा? नहीं, यहाँ पर यूनिट्स है जूल, यहाँ पर है ए टी एम लीटर। तो अब इसको ऐसा यूनिट में लाना पड़ेगा, रिप्लेस करते हैं। यहाँ पर देखो आप एक ए टी एम कितना होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है one point zero one into ten raise to power five pascal, और लीटर होता है हमारा ten raise to power minus three metre cube. अब ये ऐसा यूनिट में आ जाएगा, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, फाइव, यहाँ पर देखो ये हो जाएगा five into one zero one joule which is equal to five zero five joule. Option number C is the correct answer. और यहीं पे आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है कि आप लिख सकते हो one A T M litre is equal to one zero one joule. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा आपके लिए कन्वर्जन का फैक्टर आ गया। हो सकता है केमिस्ट्री में इस तरह के सवाल ज़्यादा आते हों, physics में शायद कम आते हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए किस तरीके से यूनिट्स कन्वर्ट की जाती है। अब सवाल उठता है कि गैस एक्सपेंड करी क्यों होगी, इस प्रोसेस को समझते हैं, विजुअलाइज करते हैं। हमारे पास मान लो यहाँ पर एक गैस है और उसका एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर ही प्रेशर रहता है और वो एक्सपेंड कर जाती है यहाँ पर, है ना। तो मान लो यहाँ पर पी ए टी एम है और अगर इस पिस्टन का कोई भी वज़न नहीं होगा तो गैस भी अगर इक्विलिब्रियम है तो गैस का भी प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाएगा। कोई रीज़न नहीं है कि पिस्टन ऊपर जाए या नीचे आए, है ना, दोनों तरफ प्रेशर सेम है। ज़रूर हमने इस गैस को गर्म किया होगा, कुछ हीट दी होगी, तो उस हीट देते और अगर पिस्टन ऊपर मूव नहीं कर सकता होता तो ये आइसोकोरिक प्रेशर हो जाता, प्रोसेस हो जाता। अभी पिस्टन फ्री टू मूव है तो गैस गर्म होगी तो यहाँ से ये इसको पुश भी करेगी, उसका टेम्परेचर भी बढ़ेगा, दोनों चीज़ें होंगी और इस तरीके से हमारी गैस एक्सपैंड करेगी। जो एक्स्ट्रा वॉल्यूम यहाँ पर ऐड होगा वही वॉल्यूम था फाइव लीटर, और उसके लिए इस पिस्टन को ऊपर धक्का मारने में जितना वर्क डन करना पड़ा है यही वो वर्क डन है फाइव ज़ीरो फाइव जूल।
अब हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रिजल्ट डेराइव करने वाले हैं जो है मेयर्स रिलेशन। कई बार इसके लिए बोर्ड्स में डायरेक्टली इसका डेरिवेशन पूछ लिया जाता है। मेयर्स रिलेशन होता है क्या है, C P minus C V is equal to R. तो इसको डेराइव करना शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ तो हम हमेशा लिखेंगे कि हमारे पास जो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है, Q is equal to work done plus change in internal energy. Alright, अब कभी भी हम हीट सप्लाई करते हैं तो हम क्या लिखते थे, Q is equal to M S delta T. अब की बार गैसेस में हम लिखते हैं एन सी डेल्टा टी। तो इस हीट सप्लाइड को मैं लिख दूंगा N C delta T will be equal to work done, ठीक है, इंटीग्रल पी डी वी होता है हमारा वर्क डन हमेशा, plus change in internal energy कितनी होती है, वो होती है हमारी F by two N R delta T. तो ये सब चीज़ें तो हमेशा वैलिड हैं। अगर मैं लिख दूँ pressure is equal to constant, अगर हमारा प्रेशर कांस्टेंट है तो देखो क्या क्या चीज़ें चेंज हो जाएंगी। सबसे पहली चीज़ तो हमारा ये एन सी डेल्टा टी में जो स्पेसिफिक कैपेसिटी है, अब हम वो कांस्टेंट प्रेशर वाली लगाएंगे, तो इसको हम क्या लिख देंगे, this will be N C, यहाँ पे मैं लिख दूंगा छोटा सा पी टाइम्स डेल्टा टी, क्योंकि प्रेशर कांस्टेंट है तो वो एक स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी हमने डिफाइन कर दी, इज इक्वल टू, अच्छा यहाँ पे देखो अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो पी बाहर आ जाएगा और फिर हमारे पास बचता है पी इंटीग्रल डी वी, और इंटीग्रल डी वी ये बन जाता है हमारा पी डेल्टा वी। अच्छा, इसको हम क्या लिख सकते हैं, हमने अभी पिछली कुछ दो तीन स्लाइड्स में देखा था कि हम लिख सकते हैं इसे N C V delta T, क्योंकि अगर कांस्टेंट वॉल्यूम पे अगर हम किसी भी चीज़ को हीट कर सकें तो उसका वर्क डन ज़ीरो होता है, वो सारी की सारी एनर्जी उसकी इंटरनल एनर्जी को ही चेंज करने में जाती है। इस तरीके से हम चीज़ें लिख सकते हैं। अब हमारे पास एक और इक्वेशन होती है, देखो P V is equal to N R T. अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो पी डेल्टा वी को मैं क्या लिख सकता हूँ, N R delta T. P is equal to constant हमें यहाँ पे मानना पड़ेगा, तो यहीं से आप इसे रिप्लेस कर दो, ये बन जाएगा N C P delta T is equal to P delta V, यहाँ से आप उठा करके रख दो तो ये बन जाएगा N R delta T plus N C V delta T. क्या क्या चीज़ें कट गई, डेल्टा टी सब जगह कट गया, एन सभी जगह कट गया, और हमारे पास रिलेशन क्या जाता है, C P is equal to R plus C V, या फिर इसी को रीअरेंज करके लिख देता हूँ, C P minus C V is equal to R, और यही है हमारा मेयर्स रिलेशन।
इसके डेरिवेशन में हमने क्या क्या चीज़ों का यूज़ किया? हमने हमारी first law of thermodynamics equation का यूज़ किया है, हमने आइडियल गैस इक्वेशन का यूज़ किया और हमने बोल दिया है कि प्रेशर कांस्टेंट रहा है, इसका हमने यूज़ कर लिया। क्या इस पूरे डेरिवेशन में कहीं भी हमने ये बात की थी कि गैस मोनोएटॉमिक है या डायटॉमिक है? अगर कोई भी गैस होगी तो उसके लिए ये एफ की वैल्यू चेंज हो जाने वाली है, अपने आप सारी चीज़ें इस तरीके से वेरी हो जाएंगी। सीपी भी अपने आप चेंज हो जाएगा, सीवी भी अपने आप चेंज हो जाएगा मोनोएटॉमिक और डायटॉमिक में, इस तरीके से कि उन दोनों का डिफरेंस हमेशा आर के बराबर आएगा। तो this is true for monoatomic, diatomic या फिर उनका कुछ आप मिक्सचर का कॉम्बिनेशन बनाओ, ये सारी की सारी चीज़ें हमेशा वैलिड रहेंगी। तो इस बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट को हम लिख लेते हैं, this is valid for monoatomic, diatomic और मिक्सचर ऑफ आइडियल गैसेस, है ना। रियल गैसेस के लिए ये ट्रू नहीं होगा, थोड़ा सा डेविएशन वहाँ पर आ जाएगा। तो ये डेराइव तो हमने कर लिया, अब इसकी थोड़ी सी फील लेते हैं, ये मेयर्स रिलेशन एक्चुअली है क्या। हमने मेयर्स रिलेशन का डेरिवेशन देखा, वो है C P minus C V is equal to R. अब इसको थोड़ा फील करने की कोशिश करते हैं। हमारे पास दो प्रोसेसेस हैं, है ना, इस तरीके से मान लो दो आ, हमने गैसेस कैद कर रखी है, दोनों सेम गैसेस है, सेम अमाउंट ऑफ गैस है, दोनों को हम गर्म भी करेंगे और दोनों का जो डेल्टा टी है वो भी हम इक्वल रखने वाले हैं। तो इन दोनों के लिए मैं लिख सकता हूँ this is delta T is equal to same, alright. N की वैल्यू भी दोनों के लिए सेम है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले बताओ ये कौन कौन से प्रोसेसेस हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं इसका वॉल्यूम फिक्स्ड है, ये ऊपर मूव नहीं कर सकता या नीचे भी नहीं मूव कर सकता, इसका मतलब ये आइसोकोरिक प्रोसेस है। तो पहले तो यहाँ पे लिख दो this is isochoric process, V is equal to constant. दूसरे वाले में हम देखते हैं कि यहाँ पर ऊपर एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, तो उसका नीचे की तरफ जो भी इस तरीके से फोर्स लग रहा हो वो सब बराबर होगा। यहाँ पर ग्रेविटी के कारण इस पिस्टन का भी कुछ वजन है वो सब ऐड हो जाएगा, लेकिन इस गैस के ऊपर जो प्रेशर पड़ने वाला है वो सेम रहने वाला है। इसको आप गर्म करोगे ये एक्सपैंड होगी, ये थोड़ा ऊपर मूव करेगा, लेकिन प्रेशर सेम रहने वाला है। तो ये हो जाता है हमारा isobaric, P is equal to constant. Okay, अब दोनों को हमने हीट किया है, इस तरीके से हीट किया है कि दोनों का चेंज इन टेम्परेचर बराबर आया है। तो यहाँ से हमने इसको दी होगी, मान लो इसको मैं बोल देता हूँ दिस इज़ क्यू वन, इसको भी हमने हीट दी है, उसको हम बोल देते हैं क्यू टू।
अच्छा, यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, Q one is equal to work done plus change in internal energy of one. Q one is equal to W one plus delta U one. First law of thermodynamics हमने लिख दिया। क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो यहाँ पे वर्क डन हो जाएगा ज़ीरो और हमें पता चल जाता है Q one is equal to delta U one. जो भी इंटरनल एनर्जी में इसका चेंज आ रहा है वो, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी N C V delta T. ठीक है, जितने भी नंबर ऑफ मोल्स थे क्योंकि कांस्टेंट वॉल्यूम पे है तो C V into delta T. अब इस आइसोबैरिक वाले के लिए देख लेते हैं। यहाँ पर भी फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स की इक्वेशन लिखोगे तो आ जाएगा Q two is equal to W two plus delta U two. यहाँ पर वर्क डन ज़ीरो नहीं होगा, यहाँ पर पिस्टन ऊपर जा रहा है तो हमारे पास क्यू टू की वैल्यू कितनी आ जाती है, Q two is equal to P delta V plus delta U two. अच्छा, डेल्टा यू टू की वैल्यू कितनी होती है, वो हमेशा हो जाती है एन सी वी, और क्योंकि चेंज इन टेम्परेचर दोनों का बराबर था तो ये हो जाएगा डेल्टा टी। तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, हम देखते हैं Q two is equal to P delta V, और ये जो वैल्यू है, है ना, ये क्यू वन के ही बराबर है प्लस क्यू वन। तो अब देखो इसको फील करने की कोशिश करो, हमारे पास दो इस तरीके से गैस थी, इसका मूव नहीं कर सकता है पिस्टन, तो मैं इसको जितनी भी हीट देता हूँ उसके कारण इसका टेम्परेचर बढ़ता है, बस इंटरनल एनर्जी बढ़ती है। यहाँ पर मैं इसको जितनी भी हीट देता हूँ उससे गर्म होती है, इसकी इंटरनल एनर्जी भी बढ़ती है, साथ में पिस्टन के ऊपर धक्का देती है, ये सराउंडिंग के ऊपर कुछ वर्क भी करती है। वर्क डन बाय गैस यहाँ पर पॉजिटिव है। हम देखते हैं Q two is more than Q one, है ना, और मेयर्स रिलेशन भी यहीं से आ जाता है, हमें दिख जाता है कि अगर कांस्टेंट प्रेशर पे आप अगर गर्म कर रहे हो तो आपको ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, कांस्टेंट वॉल्यूम पे आप गर्म कर रहे हो तो आपको कम एनर्जी देनी पड़ेगी सेम डेल्टा टी अचीव करने के लिए, है ना। सौ डिग्री टेम्परेचर बढ़ाना है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे कम एनर्जी में आप सौ डिग्री का टेम्परेचर डिफरेंस ला पाओगे, यहाँ पर ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। यही हमारे मेयर्स रिलेशन की फील हमें लेने की बात आती है। इन्हीं को आप लिख सकते हो, देखो ये हो जाएगा N C P delta T, ये हो जाएगा एन आर डेल्टा टी, और ये क्यू वन है हमारा N C V delta T. तो मेयर्स रिलेशन आ जाता है C P is equal to R plus C V. बहुत ही ये सिंपल था। Two moles of ideal helium gas is in a rubber balloon at 30 degrees Celsius. The balloon can expand easily. The temperature of the gas is slowly increased to 35 degrees Celsius. The amount of heat required in raising the temperature is nearly. तो यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, अ, पहले क्वेश्चन को समझते हैं। हमारे पास एक बलून था इस तरीके से 30 डिग्री सेल्सियस पे, उसके अंदर हीलियम गैस थी 2 मोल। फिर उसको हमने गर्म किया यहाँ पर इस तरीके से, है ना, तो उसका वॉल्यूम बढ़ गया है थोड़ा सा, वो एक्सपैंड हो गया है।
ऑलराइट, इस तरीके से। और उसका टेम्परेचर अब हो गया है थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस। तो सबसे पहली चीज़ delta T is equal to five degree Celsius which is also equal to five kelvin. Degree Celsius और केल्विन में टेम्परेचर चेंज की वैल्यू तो सेम ही होती है। अब यहाँ पे और एक चीज़ लिखी है, the balloon can expand easily. इसका मतलब बलून अपनी तरफ से कोई जोर नहीं लगाता है, लेकिन बाहर से एटमॉस्फेयर ने इसके ऊपर कुछ प्रेशर हमेशा लगा रखा होगा। यहाँ जो एक्सपेंशन हुआ है वो एक आइसोबैरिक एक्सपेंशन है, P is equal to constant. ये हमें समझना बहुत ज़रूरी है, P is equal to constant है ना, आइसोबैरिक एक्सपेंशन हुआ है। तब यहाँ पर हम डायरेक्टली फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं, या फिर हमसे ये भी पूछा ये हीट दी उससे क्या होगा, तो हीट दोगे उससे इसके कुछ इंटरनल एनर्जी चेंज होगी, थर्टी डिग्री सेल्सियस से थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस हो गए। साथ में इधर कुछ वर्क डन भी होगा, वो ऐसे पुश करेगा ना, गैस ज़्यादा जगह बनाएगी। तो Q is equal to U plus delta U plus work done. तो अब ये दोनों चीज़ें कैलकुलेट करो, या फिर उससे अच्छा है कि हम सीधे Q की जगह फॉर्मूला क्या लगा दें, Q is equal to N C P delta T. क्या हमें सी पी पता है? नहीं, लेकिन यहाँ पर हम मेयर्स रिलेशन का यूज़ करेंगे और सी पी पता करेंगे, उसके बाद क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। कैसे आया? देखो हमारे पास मेयर्स रिलेशन से आ जाता है C P is equal to R plus C V. अच्छा ये है हीलियम गैस, तो हीलियम गैस यानी कि मोनो एटॉमिक, मोनो एटॉमिक है, इसकी एफ की वैल्यू और डिग्री ऑफ फ्रीडम सिर्फ तीन होती है। तो यहाँ से सी वी की वैल्यू कितनी हो जाती है, होती है F by two R. Mayer's relation से हमें पता चल जाता है ये हो जाएगा R plus F by two यानी कि थ्री बाई टू आर है ना, थ्री बाई टू आर ये हो जाता है टोटल हमारे पास फाइव बाई टू आर। यहाँ पर वैल्यू रख दो तो क्यू की वैल्यू हो जाएगी एन नंबर ऑफ मोल्स थे टू, सी पी की वैल्यू है five by two R into delta T, delta T की वैल्यू है फाइव। यहाँ से हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाती है, टू से टू यहाँ पर कट जाएगा और हमारे पास वैल्यू आ जाती है twenty five into eight point three one four, approximately इसकी वैल्यू आ जाती है twenty five into eight two hundred और ये आ जाएगा टू ज़ीरो एट जूल के आसपास। Option number D is the correct answer. तो एक और हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट आ जाता है, इसको आप याद रख सकते हो। सीवी की वैल्यू हमेशा होती है एफ बाई टू आर और सी पी की वैल्यू हमेशा हो जाती है, क्या हो जाएगी सी पी की value, F by two R plus R यानी कि F plus two divided by two R. तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग रिजल्ट्स हैं जो हमें याद होने चाहिए।
ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। 40 gram helium is heated at constant pressure and 320 gram oxygen is heated at constant volume. Calculate the amount of heat needed to raise the temperature by 300 kelvin. तो 40 ग्राम हीलियम है, तो हमारे पास इतनी सी 40 ग्राम मान लो हीलियम है और उसका 8 गुना 320 ग्राम ऑक्सीजन है, ठीक है। इन दोनों को गर्म कर रहे हैं हम इस तरीके से कि दोनों का जो टेम्परेचर डिफरेंस है वो 300 केल्विन हो जाए। इसको हमने कांस्टेंट प्रेशर पे किया है, इसको हमने कांस्टेंट वॉल्यूम पे किया है। तो इन दोनों में से किसे गर्म करने में ज़्यादा हीट देनी पड़ेगी? पहले आप गेस करो इन दोनों में से किसको गर्म करने के लिए हमें ज़्यादा हीट देनी पड़ेगी। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दो पार्ट्स बनाएंगे, हमारे पास यहाँ पर है हीलियम, यहाँ पर है ऑक्सीजन। हीलियम हमारे पास होती है देखो मोनो एटॉमिक, है ना, तो इसके लिए मोनो एटॉमिक के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू हो जाती है 3। ये है हमारी डाया एटॉमिक, इसके लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू हो जाती है 5। अच्छा, हीलियम को हमने कांस्टेंट प्रेशर पे किया है, P is equal to constant, तो यहाँ पर हम फॉर्मूला क्या यूज़ कर लेंगे, Q is equal to N C P delta T। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, लेकिन हमें सी पी नहीं पता। सी पी पता करो भाई, सी पी होता है F plus two divided by two R. Degree of freedom कितनी है, 3, 3 प्लस 2 यानी कि 5, 5 डिवाइडेड बाई टू आर हमारे पास वैल्यू आने वाली है five by two R. All right, हमारे पास नंबर ऑफ मोल्स हैं क्या इसके? नंबर ऑफ मोल्स नहीं, हमें मास दिया हुआ है, तो नंबर ऑफ मोल्स पता कर दें। Number of moles is equal to 40 gram divided by उसका मोलर मास कितना है, वो हो जाता है 4 ग्राम पर मोल। ये आ जाता है हमारे पास 10 मोल। डेल्टा टी की वैल्यू कितनी चाहिए? डेल्टा टी है 300 केल्विन। सारा का सारा डेटा आ गया, वैल्यूज रखते जाते हैं, हमारे पास आ जाएगा Q is equal to number of moles 10 multiplied by C P की वैल्यू है 5 divided by 2 into R की वैल्यू मैं मान लेता हूँ 25 divided by 3, approximate value चल रही है यहाँ पर, मल्टीप्लाइड बाई टेम्परेचर डिफरेंस कितना है 300 केल्विन। यहाँ से ये 2 इस तरीके से 5 कट जाएगा, ये कट जाएगा 100, हमारे पास देखो 25 मल्टीप्लाइड बाई 25 यानी कि 62500 जूल्स, या फिर इसी को मैं लिख सकता हूँ 62.5 किलो जूल। इतनी हीट हमें यूज़ करनी पड़ेगी। अब देख लेते हैं ऑक्सीजन के लिए ज़्यादा करनी पड़ेगी या कम। देखो oxygen is heated at constant volume, तो हमारे पास volume is equal to constant है।
सी वी यहाँ पर हमें यूज़ करना पड़ेगा जो होता है F by two times R. Degree of freedom यहाँ पर कितनी है, डिग्री ऑफ फ्रीडम आ रही है फाइव, तो ये आ जाएगा हमारा five divided by two R. हमारे पास नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं, थ्री ट्वेंटी ग्राम डिवाइडेड बाय उसका मोलर मास जो होता है थर्टी टू ग्राम पर मोल, और यहाँ से वैल्यू आ जाती है अपने आप ten mole. Heat needed is equal to N C V delta T, क्योंकि कांस्टेंट वॉल्यूम पे हो रहा है। वैल्यूज रखते हैं और नंबर ऑफ मोल्स है टेन, सी वी की वैल्यू है five divided by two, R को मैं फिर से रख दूंगा अप्रोक्सीमेशन के लिए ट्वेंटी फाइव बाई थ्री, या फिर वैसे एक्चुअल वैल्यू eight point three one four हमें यूज़ करनी चाहिए, है ना। इंटू डेल्टा टी की वैल्यू है थ्री हंड्रेड, और यहाँ से आप देखो फिर से सेम कैलकुलेशन है, ये फाइव है, ये हंड्रेड है, और हमारे पास आंसर आता है sixty two point five kilo joule. तो थ्री ट्वेंटी ग्राम ऑक्सीजन हो या फिर फोर्टी ग्राम हीलियम, लग रहा है ऑक्सीजन बहुत सारी है लेकिन वो उसका मॉलिक्यूल ही बस हैवी है ना, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो हमारे पास दोनों को same amount of delta T के लिए सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ रही है। ये डायएटॉमिक है तो इसके आ, हर एक मॉलिक्यूल की एनर्जी होल्ड करने की जो कैपेसिटी है, कौन सी एनर्जी होल्ड करते हैं, बेसिकली उसकी जो इंटरनल एनर्जी है वो बढ़ाने के लिए हमें ज़्यादा हीट देनी पड़ती है ना। तो ये कांस्टेंट वॉल्यूम पे ही दस मोल उतनी एनर्जी खा जाएंगे। लेकिन ये मोनोएटॉमिक थी, इसमें वो एक्स्ट्रा रोटेशन वगैरह वाला एनर्जी स्टोर नहीं हो सकती है, तो ये कम एनर्जी स्टोर कर पाती है, लेकिन ये कांस्टेंट प्रेशर पे है, तो जैसे जैसे आप इसे गर्म करोगे एक्सपैंड भी करेगी, तो ये कुछ एक्स्ट्रा वर्क करेगी, इसलिए इसको कुछ एक्स्ट्रा एनर्जी चाहिए होगी, है ना। यहाँ पर ये sixty two point five kilo joule पूरी की पूरी एनर्जी इंटरनल एनर्जी बढ़ाएगी। यहाँ पर ये जो एनर्जी है वो इंटरनल एनर्जी भी बढ़ाएगी और थोड़ा सा वर्क भी करेगी, क्योंकि यहाँ पर प्रेशर कांस्टेंट था। तो ये इन दोनों के बीच में बहुत बड़ा की डिफरेंस आ जाता है। दोनों के नंबर ऑफ मोल सेम है, यहाँ पर पूरी की पूरी एनर्जी डेल्टा यू कर रही है, यहाँ पर डेल्टा यू भी है और वर्क डन भी है, दोनों का डेल्टा टी सेम है। ये बहुत ही अच्छा सवाल था, आगे चलते हैं। One mole of a monatomic gas is heated at a constant pressure of one atmosphere from 100 Kelvin to 200 Kelvin. If the gas constant R is equal to 8.32 joule per mole Kelvin, find the work done by the gas, heat supplied to the gas, change in the internal energy of the gas and change in the volume of the gas. तो सारी की सारी चीज़ें हम यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का बहुत अच्छा यूज़ यहाँ पर होने वाला है। देखो, one mole of monatomic gas है एट कांस्टेंट प्रेशर, तो ये आइसोबैरिक प्रोसेस हो गया हमारा। सबसे पहले हम यहाँ पर इक्वेशन लिखेंगे हमारी Q is equal to W plus delta U।
क्योंकि प्रेशर की वैल्यू कांस्टेंट है तो हमारे वर्क डन की वैल्यू फॉर्मूला क्या होता है, पी डेल्टा वी। तो हम पार्ट ए में work done by the gas पता करते हैं। क्या हमें प्रेशर पता है? यस, वन ए टी एम। क्या हमें चेंज इन वॉल्यूम पता है? नहीं, यहाँ पर कहीं वॉल्यूम का जिक्र नहीं है। यहाँ पे हमें टेम्परेचर में चेंज पता है। तो अब या तो हमारे पास दो ऑप्शन है, पहले मैं P V is equal to N R T लगाऊँ, है ना, प्रेशर मुझे पता है, एन पता है, आर पता है, दो अलग अलग टेम्परेचर पे दो अलग अलग वॉल्यूम मिल जाएंगी। यहाँ पे डेल्टा वी की वैल्यू रखूँगा तो मेरे को वर्क डन भी मिल जाएगा, लेकिन वो बहुत ही लंबा चौड़ा प्रोसेस है, हम वो सब नहीं करेंगे। हम फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का यूज़ करने वाले हैं। हम यहाँ पर Q पता कर लेंगे, डेल्टा U पता कर लेंगे, दोनों के डिफरेंस से W पता चल जाएगा, क्योंकि बाकी चीज़ें हमें वैसे भी पता करनी है। सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। हम स्टार्ट करेंगे B से, heat supplied to the gas. Q की वैल्यू कितनी होगी? Q होगी एन सी डेल्टा टी, क्योंकि Isobaric प्रोसेस है तो ये N C P delta T आने वाली है। अच्छा, सी पी कितना होगा? पहली बात तो ये मोनो एटॉमिक गैस है, है ना, तो सी पी की वैल्यू हो जाती है C P is equal to F plus two divided by two times R. ये हमेशा फॉर्मूला सही है। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम मोनोएटॉमिक के लिए होता है थ्री, तो ये three plus two divided by two R यानी कि फाइव बाई टू आर इसकी वैल्यू आ जाती है। नंबर ऑफ मोल वन है, डेल्टा टी हमें पता है हंड्रेड, यहाँ से हीट सप्लाइड की वैल्यू हो जाती है one into five by two into eight point three two into hundred. इसको या तो मैं अभी लिख देता हूँ टू फिफ्टी आर, इतनी हीट हमने सप्लाई करी है, या फिर आप इसको न्यूमेरिकली सॉल्व करोगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये घट जाएगा four point one six multiplied by hundred हो जाएगा four one six into five करोगे तो ये हो जाएगा six five thirty five one five eight four five two zero eight zero, two zero eight zero joule. ठीक, part C, change in the internal energy of the gas. तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी उसको हम डेल्टा यू लिखते हैं, उसकी वैल्यू कितनी होती है F by two N R delta T, या फिर इसी को आप लिख सकते हो N C V delta T, क्योंकि सी वी की जो वैल्यू होती है वो एफ बाई टू आर वही तो होती है। किसी भी तरीके से आप फॉर्मूला लिख सकते हो, आंसर सेम ही आने वाला है। वैल्यूज़ रखना शुरू करते हैं। हमारे पास मोनोएटॉमिक गैस है, एफ की वैल्यू थ्री होती है, तो यहाँ से हमें वैल्यू मिल जाएगी this is equal to three by two, number of mole है वन इंटू आर की जगह आर लिख देंगे, डेल्टा टी की वैल्यू है हंड्रेड, तो this is equal to one fifty R हमारे पास आंसर आता है। अगर इसे हम जूल में कन्वर्ट करने जाएं तो ये आता है थ्री इंटू आर की वैल्यू तो ये एट थ्री टू हो जाएगा, नीचे रहेगा टू, ये हो जाएगा four one six multiplied by three, तो four one six multiplied by three हो जाता है eight three three four four three one two four eight, जिसको one two four eight joule हमारे पास ये आंसर आ गया। अब मैं आ जाऊंगा पार्ट ए पर।
वर्क डन की वैल्यू क्या हो जाएगी? वर्क डन यहाँ से आ जाता है मेरे पास Q माइनस डेल्टा U, है ना। इस फर्स्ट लॉ की इक्वेशन से देखोगे तो वर्क डन की वैल्यू आ जाती है Q minus delta U। Q की वैल्यू थी 250 R minus delta U की वैल्यू कितनी आई? 150 आर, तो इस is equal to 100 times R, और उसकी वैल्यू कितनी आ जाती है? 832 जूल। हमारे पास आंसर आया था यहाँ पे बहुत आसानी से। और हमारे पास लास्ट पार्ट बचा हुआ है पार्ट डी। डी को हम देखते हैं change in the volume of the gas, इसको कैसे पता करोगे? वही आपके पास दो जगह पे टेम्परेचर दिया हुआ है, इन दोनों टेम्परेचर पे आप P V is equal to N R T कर सकते हो, क्योंकि प्रेशर की वैल्यू भी आपको दी हुई है, एन पता है, आर पता है, टी अलग अलग पता है, तो दो वॉल्यूम पता चलेंगे, उन दोनों का डिफरेंस कर लो। या फिर दूसरा तरीका है वर्क डन फॉर आइसोबैरिक, उसकी वैल्यू कितनी हो चुकी है? Work done is equal to P delta V. तो यहाँ से डेल्टा वी की वैल्यू आ जाएगी change in volume is equal to work done divided by pressure. Work done है 832 डिवाइडेड बाई प्रेशर कितना है 1 ATM। ये था हमारे पास जूल, नीचे था हमारे पास ATM। और अगर हमारा डेल्टा वी लीटर में होगा तो यहाँ से लीटर आप नीचे ले आओगे तो इसको आप लिख सकते हो 832 डिवाइडेड बाई 1 ATM लीटर, है ना। डेल्टा वी अब हमारा लीटर्स में आएगा। और हमने अभी देखा था 1 ATM लीटर को हम क्या लिखते हैं, 101 जूल। तो this is equivalent to 101 joule joule. ये यहाँ पर कटेगा तो अप्रॉक्सीमेटली इसकी वैल्यू आती है 8.23, और आंसर इस बार हमारा आ जाएगा लीटर में, मीटर क्यूब में नहीं आएगा। तो यूनिट्स का यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। इस तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। बहुत ही अच्छा सवाल था, हमने सारे के सारे एस्पेक्ट जो होते हैं एक आइसोबैरिक प्रोसेस में सारी की सारी चीज़ें इस क्वेश्चन में देख ली। ये एक बहुत ही अच्छा सवाल है, इसको प्रैक्टिस करना ज़रूर। One mole of a monoatomic gas is heated at a constant pressure, है ना, प्रेशर सी वी का, सी पी का हमें यूज़ करना होगा नहीं, देखते हैं। One atmosphere from 100 K to 200 K. If the gas constant is 832 joule per mole Kelvin, the change in internal energy of the gas is approximately. तो हमसे Q is equal to W plus delta U, ये हमारी फर्स्ट लॉ की इक्वेशन है। हमसे इस बार Q नहीं पूछा है, हमसे वर्क डन भी नहीं पूछा है, हमसे डेल्टा U पूछा है। डेल्टा U हमेशा होता है N C V delta T. Process isobaric है, पर हमसे हीट नहीं पूछी, वर्क नहीं पूछा, हमसे पूछा है डेल्टा यू, जो कि हमारी एक स्टेट प्रॉपर्टी होती है ना, उसको प्रोसेस से लेना देना ही नहीं है, हमेशा उसका आंसर यही आता है। तो मोनो एटॉमिक है तो एफ की वैल्यू हो जाती है 3, सी वी की वैल्यू हो जाती है एफ बाई टू आर. फॉर्मूले का यूज़ करो, ये कैलकुलेट करो, और ये आपके लिए होमवर्क है, आपका जो आंसर आएगा उसको कमेंट करो।
एक और बहुत ही अच्छा सवाल। Two cylinders A and B fitted with pistons contain equal amounts of an ideal diatomic gas at 300 Kelvin. तो हम साथ में क्वेश्चन में डायग्राम बनाते चलते हैं। हमारे पास एक तरफ ए है और दूसरी तरफ बी है, दोनों में पिस्टन है यहाँ पे ना, कहीं पे बना दो यार ऐसे पिस्टन, इस तरफ जा सकता है। Piston of A is free to move while that of B is held fix. तो यहाँ पे pressure is equal to constant होगा, यहाँ पे volume is equal to constant होगा। The same amount of heat is given to gases in both cylinder. तो दोनों में Q दी गई है, इसको भी Q दी गई है, दोनों में हीट सेम है। If the rise in temperature of the gas in A is 30 Kelvin, यहाँ पे delta T is equal to 30 Kelvin है। यहाँ पे हमसे पूछा है the rise in temperature of the gas in B is, तो यहाँ पे डेल्टा टी कितना होगा? पहले तो गेस करो ज़्यादा होगा या कम होगा। देखो यहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट है, यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट है। इसको मैं जितनी भी हीट देता हूँ उससे इसकी इंटरनल एनर्जी भी बढ़ती है और ये थोड़ा वर्क भी करता है। यहाँ पर जितनी भी हीट दूंगा तो उससे सिर्फ इंटरनल एनर्जी बढ़ेगी, तो यानी कि टेम्परेचर में ही चेंज होना है उस एनर्जी से, तो इसका टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ेगा। तो अगर इसका 30 केल्विन का चेंज था, यहाँ पर 30 केल्विन से ज़्यादा चेंज होने वाला है, तो ऑप्शन बी और ऑप्शन ए तो नहीं है, 50 और 42 में से ही कोई हमारा आंसर आ सकता है। कैसे सॉल्व करोगे? दोनों तरफ हीट को इक्वेट करो, Q is equal to N C P delta T, Q is equal to N C V delta T. Video को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। बहुत ही अच्छा सवाल था। यहाँ पर देखो हमें करना क्या है, हमें दोनों में जो हीट दी है Q A is equal to Q B ऐसा बोला गया। क्यू ए की वैल्यू देखो जाएगी N C P delta T of A is equal to Q B के लिए हम लिख सकते हैं N C V delta T of B. दोनों में नंबर ऑफ मोल्स बराबर हैं तो इस तरीके से कट जाएगा। सी पी की वैल्यू कितनी होती है, F plus two divided by two R. Delta T of A, delta T of A की वैल्यू क्या हमें दी हुई है, डेल्टा टी ऑफ ए की वैल्यू है 30 kelvin is equal to C V की वैल्यू होती है F by two R. Delta T of B हमें पता करना है। देखो आर से आर कट गया, 2 से ये 2 कट गया। ये है हमारी कौन सी गैस है, ये है आइडियल डायएटॉमिक गैस। तो यहाँ पर F is equal to 5 होने वाला है, तो ये एफ प्लस टू कितना हो जाएगा, 5 plus two multiplied by 30 divided by 5 is equal to delta T of B. यहाँ से ये कट जाता है 6 और ये हो जाता है 7, 7 to 6 which is 42 is equal to delta T B, 42 kelvin में हमारा आंसर आएगा। Option number D is the correct answer. बहुत ही अच्छा सवाल था ये। और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल देखते हैं।
ये एकदम बेसिक सवाल है, लेकिन बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में पूछा गया है। When an ideal diatomic gas is heated at constant pressure, the fraction of the heat energy supplied that increases the internal energy of the gas. तो देखो इसमें फ्रैक्शन की बात हो रही है, इसका मतलब क्या हुआ, हमारे पास मान लो इस तरीके से एक पिस्टन है और यहाँ पर आइसोबैरिक प्रोसेस हो रहा है, हम इसको कुछ यहाँ से हीट देते हैं, हीट देते हैं तो उसके कारण देखो ये थोड़ा सा पिस्टन ऊपर भी जाएगा, थोड़ा जाए या ज़्यादा जाए मुझे नहीं पता, तो यहाँ पर ये कुछ वर्क डन होगा, साथ में इसका टेम्परेचर भी चेंज होगा तो उसके कारण डेल्टा यू होगा। हम जानते हैं Q is equal to W plus delta U, ये हमारी फर्स्ट लॉ की इक्वेशन है। तो हमसे पूछा है the fraction of the heat energy supplied that increases the internal energy of the gas. हमसे जो पूछा है वो है delta U divided by Q, ये कितना होगा, इसको कैसे सॉल्व करोगे? स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्मूला आपको लगाना है, N C V delta T upon N C P delta T, और वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। देखो डेल्टा यू की वैल्यू होती है, हम जानते ही होता है N C V delta T. Delta Q sorry जितनी हीट दी गई है वो क्या होता है, एन सी डेल्टा टी। क्या ये एक आइसोबैरिक प्रोसेस है? यस, तो ये हो जाएगा हमारा सी पी। ऑलराइट, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एन से एन कटता है, डेल्टा टी से डेल्टा टी कट जाता है। सी वी की वैल्यू होती है F divided by two times R, C P की वैल्यू होती है F plus two divided by two times R. यहाँ ये आर से आर कट गया, टू से टू कट गया, और हमारे पास डिग्रीज ऑफ फ्रीडम कितनी है डायटोमिक गैस के लिए, एफ की वैल्यू होती है फाइव, ये आ जाता है हमारे पास five divided by five plus two यानी कि seven, five by seven is the correct answer. हम इसको जितनी हीट देते हैं, मान लो मैंने यहाँ पर सेवेंटी जूल हीट दी है, तो फिफ्टी जूल से सिर्फ टेम्परेचर गर्म हो जाएगा और ट्वेंटी जूल यहाँ पर हमारे पास वर्क डन होगा। तो हमसे ये भी पूछा जा सकता था रेशियो, है ना, ratio of work done divided by heat supplied, तो वो कितना हो जाता टू डिवाइडेड बाई सेवन या फिर one minus five divided by seven, है ना, इतना रेशियो से इंटरनल एनर्जी चेंज हो रही है तो वन माइनस उससे हमारा वर्क हो रहा होगा। तो इस तरीके के सवाल बहुत सारी बार पूछे जा चुके हैं, बहुत ही कॉन्सेप्चुअल सवाल है, बहुत आसान सवाल है, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। एक और सवाल देखते हैं।
If 70 joule of heat is given to a diatomic gas at constant pressure, find the heat used to change its internal energy and the heat used to do work by the gas. तो बहुत ही अच्छा सवाल है अभी जो हमने देखा। Q is equal to W plus delta U होता है और आपको डायटोमिक गैस के लिए बताना है F is equal to यहाँ पर 5 होगा। तो CV की value F divided by two R ही क्यों होती है, तो ये पता करने के लिए आपको काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस देखनी पड़ेगी। और CP की value F plus two divided by two R क्यों होती है, क्योंकि अभी हमने थोड़ी देर पहले मेयर्स रिलेशन में ये वाली चीज़ को डेराइव कर लिया है। तो अब आपको वीडियो को पॉज करके अपना क्वेश्चन को सॉल्व करो, आंसर को आपको कमेंट में करना है। ये आपके लिए एक होमवर्क क्वेश्चन है, आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। हम देखते हैं और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल। ये बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल है। CP and CV denote the molar specific heat capacities of a gas at constant volume and constant pressure respectively. Then हमारे पास कुछ स्टेटमेंट्स हैं, इसमें से मल्टीपल करेक्ट हो सकते हैं। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर है बी एंड डी। कैसे आया, आओ देखते हैं। CP minus CV is larger for a diatomic ideal gas than for a monoatomic ideal gas. तो कंफ्यूजन इसलिए होगा क्योंकि मोनोएटॉमिक के लिए जो भी CP CV की वैल्यू होती है डायटोमिक के लिए उससे ज़्यादा ही होती हैं CP और CV की वैल्यूज़। लेकिन दोनों का जो डिफरेंस है मेयर्स रिलेशन से हमें ये पता चल जाता है, uh, CP minus CV is always equal to R for monoatomic, for diatomic या उनका कोई भी मिक्सचर या कोई भी कॉम्बिनेशन बनाओ तो वो दोनों ही केसेस में बराबर आता है। तो ये हमारा आंसर नहीं हो सकता, वो हमेशा बराबर होते हैं ना, ये अलग-अलग नहीं हो सकता, लार्जर नहीं होता है। ऑप्शन नंबर बी देखते हैं, C P plus C V is larger for a diatomic ideal gas than for a monoatomic ideal gas. अच्छा, C P plus C V की बात हो रही है, तो सी पी और सी वी होता है क्या? C P plus C V अगर मैं करना चाहूँ, सी पी होता है F plus two divided by two R, C V होता है एफ बाई टू आर, तो ये वाली वैल्यू हो जाती है ओवरऑल हमारे पास two F plus two divided by two R, यानी कि एफ प्लस वन आर। अगर डायटोमिक के लिए एफ की वैल्यू ज़्यादा है तो ये वाली टर्म उसके लिए ज़्यादा हो जाएगी, तो yes this is larger for diatomic gases, तो ये हमारा आंसर करेक्ट हो जाता है। Option number C, C P upon C V is larger for diatomic ideal gas than for a monoatomic ideal gas. अच्छा, C P upon C V ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टर्म है, इसको गामा बोलते हैं, ये हम आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है। C P upon C V check कर लेते हैं, C P divided by C V, C P की वैल्यू होती है F plus two divided by two R, C V की वैल्यू होती है F divided by two R.
आर से आर कट गया, ये कट गया, इस तरीके से हमारे पास ये वैल्यू आ जाती है F plus two divided by F, या फिर आप इसी को लिख सकते हो one plus two divided by F. अब डाई एटॉमिक आइडियल गैस के लिए एफ की वैल्यू ज़्यादा होगी तो ये जो टोटल वैल्यू है वो कम हो जाएगी ना, तो C P upon C V is smaller for a diatomic gas हो जाएगा, तो हमारे पास ये एक्चुअली गलत हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी चेक कर लेते हैं, C P multiplied by C V is larger for a diatomic ideal gas, तो इसको भी आप चेक कर सकते हो, C P multiplied by C V कर दोगे तो उसमें एफ ऊपर आ जाएगा और मल्टीप्लिकेशन में टर्म्स होगी। अगर एफ की वैल्यू ज़्यादा होगी तो ये वाली ओवरऑल जो टर्म आएगी वो ज़्यादा आ जाएगी, तो डायटोमिक के लिए एफ की वैल्यू ज़्यादा होती है तो डी भी अपने आप करेक्ट हो जाता है। हमारे सारे के सारे आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाते हैं। और अब आते हैं थोड़े से एक मुश्किल सवाल की तरफ। Initially at equilibrium the spring is at its natural length. तो मान लो ये हमारा इक्विलिब्रियम है, उस वक्त इसकी ये नेचुरल लेंथ है। The gas is heated and the piston moves by X naught amount. इसको हम यहाँ से गर्म करते हैं तो पिस्टन इधर तो मूव होगा नहीं, इस तरफ जाएगा, गैस एक्सपैंड होगी। हमारे पास ये पिस्टन मान लो इस तरीके से एक्स नॉट अमाउंट मूव हो गया है, फाइनली फिर यहाँ कहीं पे आ जाता है। तो स्प्रिंग में कंप्रेशन कितना हुआ वो भी एक्स नॉट ही होगा। Find the work done by the gas if its initial pressure was P naught and the area of the piston is A. अगर गैस का प्रेशर यहाँ पर पी नॉट था और यहाँ पर मान लो स्प्रिंग इस तरीके से नहीं होती, तो यहाँ पर हमारे पास एटमॉस्फेरिक प्रेशर है कुछ पी ए टी एम, मान लो वो भी फिर पी नॉट के ही बराबर होता है ना। और यहाँ पर फिर अगर मैं इसे गर्म करता तो पिस्टन इस तरफ सरकता, लेकिन यहाँ पर हमेशा बाहर तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, उस केस में एक आइसोबैरिक प्रोसेस होता क्योंकि अंदर की गैस और बाहर एटमॉस्फेयर हमेशा इक्विलिब्रियम में रहेंगे। हमारे सारे प्रोसेसेस क्वाजी स्टैटिक होते हैं, स्लोली स्लोली होते हैं। लेकिन इस बार यहाँ पर स्प्रिंग लगी हुई है तो यहाँ पर हमारा प्रेशर कांस्टेंट नहीं है। तो सबसे पहली चीज़ जो हमें यहाँ पता चल जाती है, this is not an isobaric process, है ना, पी इज़ नॉट कांस्टेंट. पहले तो हमें ये समझना है। तो इसमें जो वर्क डन होगा वो आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो। देखो वर्क डन जो होता है बाय द गैस वो हमेशा होता है integral P dot D V. अब किसी भी एक्स पर मान लो मैं हूँ, है ना, यहाँ से एक्स डिस्टेंस पे हूँ और वो थोड़ा सा डी एक्स वहाँ पर मैंने इसको मूव कराया, मान लो मैं यहाँ एक्स पर आया और उस पिस्टन को मैंने थोड़ा सा डी एक्स मूव करा दिया इस तरफ, तो उसने कुछ वर्क डन किया होगा। पता करने की कोशिश करते हैं वो वर्क डन छोटा सा डी डब्ल्यू की वैल्यू क्या होगी, तभी हम फिर उसको इंटीग्रेट करेंगे और आंसर निकाल पाएंगे। देखो डी डब्ल्यू की वैल्यू आ जाएगी पी डी वी।
उस वक्त गैस का प्रेशर कितना होगा? हम ऑलरेडी यहाँ से एक्स अमाउंट आ चुके हैं। हमारे पास ये जो पिस्टन है, पिस्टन के ऊपर फोर्सेस क्या लग रहे होंगे? गैस का pressure P multiplied by piston का एरिया ए, इस तरफ प्रेशर लग रहा होगा। बाहर की तरफ से एक एटमॉस्फेयर ने फोर्स लगा रखा होगा जो होगा उसका पी नॉट टाइम्स ए, है ना। एरिया तो दोनों तरफ ही सेम है, एटमॉस्फेयर का प्रेशर पी नॉट है, क्योंकि इनिशियली इक्विलिब्रियम में थी, गैस का भी पी नॉट था तो बाहर का भी पी नॉट होगा, और बाहर का अगर एक बार पी नॉट है तो वो हमेशा सेम रहने वाला है, एटमॉस्फेयर का प्रेशर चेंज नहीं होता है। ओके, लेकिन अब स्प्रिंग इस तरफ एक्स अमाउंट से कंप्रेस हुई है, तो स्प्रिंग इधर फोर्स लगाएगी। कितना फोर्स लगाएगी? स्प्रिंग फोर्स लगाएगी के एक्स। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं, क्योंकि हमेशा इक्विलिब्रियम में हमारा सिस्टम रहता है तो पिस्टन के ऊपर दोनों तरफ से फोर्सेस बराबर लगेंगे। तो हम लिख सकते हैं पी ए, ये कौन सा पी है? गैस का, है ना। P gas into A is equal to P naught A plus K X. तो मैं लिख सकता हूँ pressure of gas is equal to P naught plus K upon A times X. ये हमारे पास प्रेशर की इक्वेशन आ गई किसी भी एक्स पर। अच्छा, छोटा सा वॉल्यूम में चेंज कितना है? जिस वक्त ये डी एक्स इधर आगे आया है तो वॉल्यूम में छोटा सा चेंज डी वी कितना हो जाएगा? एरिया मल्टीप्लाइड बाई छोटा सा डी एक्स, यही छोटा सा वॉल्यूम बन जाएगा। डी वी की वैल्यू हो जाती है एरिया इंटू डी एक्स। ये दोनों वैल्यूज़ को, है ना, प्रेशर को और ये डी वी को, इन दोनों को आप यहाँ पे रख दो तो छोटा सा वर्क डन हमारा बन जाता है P naught plus K upon A X multiplied by A D X which is equal to P naught A D X plus K X D X. हमारे पास छोटा सा डी डब्ल्यू की वैल्यू आ गई। टोटल वर्क डन क्या हो जाएगा? इसका कंप्लीट इंटीग्रल, है ना। Work done will be equal to integral of pressure into D V. तो पी डी वी को ही, इसी को हम क्या लिख देंगे? ये वाली चीज़। तो उसको दो अलग अलग इंटीग्रल्स में मैं लिख सकता हूँ, एक ये और दूसरा ये। ये बन जाएगा P naught A D X plus integral of K X D X. Limits क्या लगाई जाए? एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक चेंज हो रही है? देखो एक्स इनिशियली ज़ीरो था और फाइनली एक्स नॉट तक गया है। ज़ीरो से लेकर के एक्स नॉट तक, ज़ीरो से लेकर के एक्स नॉट तक। क्या क्या चीज़ें कांस्टेंट है? देखो पी नॉट ए, यहाँ पर तो दोनों ही कांस्टेंट है, आप इसको रख सकते हो पी नॉट ए और फिर ये डी एक्स का इंटीग्रेशन करोगे तो सिंपल एक्स आ जाएगा। लिमिट्स रखोगे एक्स नॉट से लेकर के ज़ीरो तक तो ये क्या आ जाएगा P naught A x limit zero से लेकर एक्स नॉट प्लस इसको इंटीग्रेट करोगे तो के तो कांस्टेंट है, स्प्रिंग का कांस्टेंट, और एक्स डी एक्स इसका इंटीग्रल कितना हो जाता है एक्स स्क्वायर बाई टू हो जाएगा x square divided by two. Limits रख दो ज़ीरो से लेकर एक्स नॉट तक। वर्क डन की वैल्यू आ जाती है P naught A x naught plus half K x naught का स्क्वायर। ये हमारे पास वर्क डन इस केस में आ गया अगर हमारा पिस्टन एक्स नॉट मूव करता है तो। इसी क्वेश्चन को और भी कॉम्प्लिकेटेड अगर आपको बनाना है किस तरीके से बन सकता है, यहाँ पर हमसे पूछा जाएगा कि फर्स्ट लॉ की इक्वेशन भी अप्लाई करवा दो, तो Q is equal to W plus delta U। W हमें पता चल गया, क्वेश्चन में कुछ इस तरीके का डेटा दिया जाएगा कि आपसे Q पूछा जाएगा, डेल्टा U भी आप उस हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो, आपको दिया जाएगा चेंज इन टेम्परेचर इतना हुआ था। इस तरीके के बहुत सारे सवाल बनाए जा सकते हैं। लेकिन इस क्वेश्चन को, इस छोटे से क्वेश्चन को भी सॉल्व करने का एक बहुत ही आसान तरीका है। उसके लिए हमें ये इंटीग्रेशंस का भी यूज़ करना नहीं पड़ेगा, वहाँ पर हम वर्क एनर्जी थ्योरम का यूज़ कर लेंगे। देखते हैं कैसे। इसे सॉल्व करने का दूसरा तरीका बहुत ही सिंपल है, लेकिन उसमें आपको गैस से अपना फोकस हटा करके पिस्टन पे लाना पड़ेगा। इस प्रॉब्लम को थोड़ा अलग तरीके से देखना पड़ेगा। देखो ये क्वाजी स्टैटिक प्रोसेस है, पिस्टन बहुत धीरे धीरे मूव करेगा और यहाँ पे इनिशियली था, यहाँ पे फाइनल था, रुक गया। तो बेसिकली उसकी इनिशियल पिस्टन की काइनेटिक एनर्जी ज़ीरो है ना, तो हम क्या लिखेंगे, काइनेटिक एनर्जी ऑफ पिस्टन है ना, piston equal to zero initially and finally, right. इसका मतलब work done on piston is zero, work done on piston is equal to zero. अब पिस्टन के ऊपर कौन कौन वर्क कर रहा है, पिस्टन के ऊपर वो वो वर्क कर रहे हैं जो जो उसके ऊपर फोर्स लगा रहे हैं। एक इस तरफ से फोर्स लगा है गैस ने, ना, गैस ने कुछ प्रेशर लगाया होगा, उसके कारण एरिया से मल्टीप्लाई हो गया, वो फोर्स बन गया। दूसरा हमारे पास एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, है ना, P naught A T M, ये एटमॉस्फेयर के कारण। और तीसरा यहाँ पर फोर्स होगा कुछ स्प्रिंग के कारण। तो यही तीनों लोगों ने उसके ऊपर वर्क किया और तो कोई फोर्स लगा नहीं है। एक इस तरफ लगा होगा ग्रेविटी का ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लगी होगी, लेकिन ऊपर नीचे के डायरेक्शन में कोई मोशन हो नहीं रहा है, तो उसको हमें कंसिडर करने की भी ज़रूरत नहीं है। इसकी वैल्यू ज़ीरो आने वाली है, इसका मतलब zero is equal to work done by gas plus work done by atmosphere plus work done by spring, इसकी वैल्यू ज़ीरो आने वाली है।
गैस ने कितना वर्क किया वो तो हमें पता करना ही है, तो उसको हम डब्ल्यू गैस ही लिख देते हैं। यहाँ पर एटमॉस्फेयर ने इस पिस्टन के ऊपर कितना वर्क किया है, देखो यहाँ पर एटमॉस्फेयर प्रेशर इधर लगा रहा था, इसका डिस्प्लेसमेंट इस तरफ हुआ है एक्स नॉट इधर, राइट, तो वो इस तरफ आ गया। फोर्स लग रहा था इस तरफ, डिस्प्लेसमेंट हुई है इधर, यानी कि एटमॉस्फेयर ने नेगेटिव वर्क किया है। कितना किया होगा, फोर्स इंटू एरिया। फोर्स कितना लगा होगा, देखो यहाँ पर उसका प्रेशर था P naught multiplied by area, ये था फोर्स। डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ एक्स नॉट, लेकिन नेगेटिव का तो ये माइनस में आएगा, ठीक है। स्प्रिंग ने कितना वर्क किया, स्प्रिंग भी फोर्स इधर लगा रही थी लेकिन कंप्रेस हो गई इस तरफ। स्प्रिंग तो कंजर्वेटिव फोर्स लगाती है, उसने कितना वर्क किया, नेगेटिव में किया होगा तभी तो वो पिचक गई और उसके अंदर एनर्जी स्टोर हो गई। स्प्रिंग ने भी नेगेटिव वर्क किया है, माइनस में पहले लगा देता हूँ हाफ के एक्स नॉट का स्क्वायर, इतनी एनर्जी उसके अंदर स्टोर हो गई, वही उसने नेगेटिव में वर्क किया होगा। यहाँ से हमारे पास सीधे सीधे आता है work done by gas is equal to P naught A X naught plus half K X naught का स्क्वायर। तो ये इसी क्वेश्चन को देखने का एक दूसरा तरीका था, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। हम मिलेंगे अगले वीडियो में। ये वीडियो छोटा सा पार्ट था Crashup YOLO सीरीज़ का, जो कि एब्सोल्युटली फ्री में अवेलेबल है। आपको बस सर्च करना है crashup YOLO series, YOLO physics, कुछ भी सर्च करो और आपको इतने अच्छे वीडियोस मिलेंगे। आ जाओ साथ में मिल करके पढ़ेंगे, लेकिन प्लीज़ मेरी मदद करो ताकि मैं ऐसे और वीडियोस आपके लिए बना पाऊँ। तो इस क्यू आर कोड को स्कैन करो, जो भी आपको अमाउंट अच्छा लगे प्लीज़ डोनेट करो। आ, मैं ऐसे और भी बहुत सारे वीडियोस आपके लिए बना पाऊँगा। हम मिलेंगे YOLO सीरीज़ में। आ जाओ आ जाओ जल्दी जल्दी।